तो आज हम बनाने वाले हैं बच्चे हुए चावल से एक बहुत ही भेतरीन सी डिश जो कि मिंटो में रेडी होती है और खाने में बहुत ही टेस्टी है तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं कोरियांडर राइस तो सबसे पहले हम प्रिपेर करेंगे कोरियांडर चट्नी जिसके लिए हमें चाहिए एक कप के लगभग फ्रेश धन्या पत्ती एक हरी मिर्च एक बड़ी चमच नार्यल का बूरा एक तुकड़ा अध्रक का दो लैसुन और दो बड़ी चमच के लगभग पानी अब इसका एक फाइन पेस्ट बना लेंगे अब फटा फट से पैन में गरम करेंगे एक बड़ी चमच के लगभग घी जैसे ही घी गरम हो जाता है उसमें हम दालेंगे एक छोटी चमच भरके राइके दाने राई के दाने क्रैकल जैसे हो जाए उसकी बाद हमें इसमें एड करना है वन स्लाइस्ट अनियन एक हरी मिर्च कुछ करी लीव्स और एक चौताई कब भरके मटर के दाने अब इन सभी जीजों को हमें मीडियम आज पर लगबग तीन से चार मिट कुक करना है इस डिश में आप कोई भी वेजीज जो आपको पसंद है जैसे के गाजर, बीन्स, कौन यूज कर सकते हैं आफ्टर 3-4 मिनिट्स आप देख सकते हो हमारी प्याज और मटर कुक हो चुकी है अब हम आड करेंगे हमारी कुरियांडर चटनी फ्लेम को लो रहने दे और कुरियांडर चटनी और वेजीज को अच्छी तरीके से मिला दे अब आड करें दो बड़ी चमच भर के पानी सॉल्ट आज पर टेस्ट अच्छे से मिला दे और लगभग 2-3 मिनिट कुक होने दे लो फ्लेम पर इस मोमिन्ट पर आप देख सकते हैं कि हमारी वेजीज और कोरेंडर चटनी आपस में अच्छे से मिक्स हो चुके हैं अभी इसमें हम एड करेंगे एक कप के लगभग बचे हुए चावल अच्छे से मिला दे इसको और करीबन 2-3 मिनिट मीडियम फ्लेम पर इसे कुक करें अब इसमें आड करें नीबू करस यह ऑप्शनल है बारी कटी हुए हरे धन्या की पत्ती अच्छे से मिला दे इसको तो लीजे कितनी क्विकली हमारी ये ब्यूटिफुल सी रेसिपी रेडी हो गई है अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज इसे घर में एक ट्राय जरूर दे और अपने एक्सपिरियंस मुझे कॉमेंट बॉक्स में शेयर करें और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे अपने फैमिली और फ्रेंट के साथ शेयर करें ओप यू गाईस इंजॉड दे वीडियो थैंक्स वाचिंग झाले करें